नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YOUTH INFO. दोस्तों चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों 28 अगस्त कोर्ट की सुनवाई समाप्त हुई। मखीजा जी की बातों से शिक्षक हुए परेशान, तो इस पर चर्चा करने वाले हैं। तो चर्चा को शुरू करने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है आप उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए आपको। आज सुप्रीम कोर्ट में नियोजित शिक्षकों की ओर से विभा मखीजा ने अपने बहस की शुरुआत की। टीटीएसटीईटी शिक्षक का पक्ष रख रही सर्वोच्च न्यायालय के वकील विभा मखीजा ने बिहार सरकार की दलील, आर्थिक तंगी और अक्षमता को एक सिरे से खारिज किया और सबूतों और तथ्यों से माननीय न्यायालय को बताया कि कैसे सरकार शिक्षकों के प्रति झूठ बोल रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार को पैसे की कोई कमी नहीं है, यह सरकार वोट बैंक की पॉलिसी के तहत सरकारी पैसा निरर्थक कामों में बर्बाद कर देती है। मखीजा ने बताया कि जब तक शिक्षक खुद के वर्तमान और भविष्य के प्रति निश्चिंत नहीं होंगे तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की कल्पना कैसे की जा सकती है। कोर्ट में मखीजा ने प्राइमरी और सेकेंडरी के बजट का आंकड़ा पेश किया और बताया कि किस प्रकार दोनों का पैसा राज्य सरकार वापस कर रही है। विभा मखीजा ने कहा कि नियुक्ति से पूर्व सारी योग्यता को पूर्ण करने वाले शिक्षक हैं असली वेतनमान के हकदार। पूर्व नियोजितों को भी वेतनमान देने में आपत्ति नहीं है, लेकिन एरियर से पूर्व उनसे टीईटी ले सकती है सरकार, और यही बात शिक्षकों को परेशान कर दी। विभा मखीजा ने कोर्ट से कहा कि जब टीईटी शिक्षकों की योग्यता मानकों के अनुरूप है तो इन्हें रेगुलर कैडर में बहाल करना चाहिए था सरकार को। विभा मखीजा ने उत्तर प्रदेश सरकार के सर्कुलर को कोर्ट के सामने पेश किया जिसमें टीईटी को वेतनमान दिया गया था। विभा मखीजा ने कोर्ट को बताया कि 2011 में टीईटी की परीक्षा हुई थी, बहुत कठिन थी और मात्र ढाई परसेंट लोग ही पास हुए थे और सबूत के तौर पर उस समय छपी अखबार के प्रति कोर्ट को सौंपी। कोर्ट में उनसे सातवें वेतनमान में नियोजित शिक्षकों के वेतन और रेगुलर स्केल में अंतर भी पूछा गया। विभा मैडम सभी तथ्यों का चार्ट के माध्यम से प्रस्तुत किया। एनसीईटी में जब चर्चा हुई तो मखीजा जी यहाँ फंस गई। माननीय जज यू ललित ने कहा कि एनसीईटी के प्रावधान में सिर्फ प्रशिक्षित शिक्षक ही टीईटी दे सकते हैं, तो मखीजा जी ने बताया कि सरकार ने एनसीईटी से आदेश लेकर अप्रशिक्षित को नियोजित किया था। इस पर यू ललित ने कहा कि अप्रशिक्षित से टीईटी लेने का कोई आदेश दिखाएं, तो इस पर मखीजा जी के पास कोई भी जवाब नहीं था। आपको बता दें कि आज सुप्रीम कोर्ट में कुछ खास बातें सामने निकल कर नहीं आई। जो भी बातें थी वो मखीजा जी के द्वारा पिछली बातों को ही गोल गोल घुमाया जा रहा था। टीटीएसटीटी के बीच आज का बहस घूमता रहा और इसी के साथ जज साहब ने सुनवाई की समाप्ति की और 29 को अगली सुनवाई की तिथि घोषित कर दी। मखीजा जी के द्वारा कुछ ऐसी बातें कर दी गई जो शिक्षकों के लिए परेशानी खड़ी कर सकती हैं, अनट्रेंड शिक्षकों के लिए खासकर परेशानी कर सकती हैं। तो कुछ खास निष्कर्ष निकल निकल के सामने नहीं आया। तो वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। इसको लाइक कीजिए, दूसरे तक शेयर कीजिए ताकि सबको जानकारी मिल सके। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय शिक्षा, वंदे मातरम।